हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC और RVNL के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको जो RVNL है और IRFC है इसके परफॉर्मेंस का कंपैरिजन दिखाऊंगा, सो that अगर आप लोगों ने इसको अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड किया हुआ है या फिर आप इसमें बाइंग करना चाहते हो तो आपको एक क्लियर आइडिया हो जाए कि आखिर सेक्टर के कंपैरिजन में या फिर अपने पीयर्स के कंपैरिजन में कैसा परफॉर्मेंस है इन दोनों कंपनीज का। और कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही हैं जो कि मंडे के दिन हो सकता है एक ट्रिगर पॉइंट बन सकती है इन दोनों पर्टिकुलर स्टॉक में एक मूवमेंट लाने के लिए, तो वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगा। वीडियो के एंड तक आप जरूर देखिए, आपकी सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको यहाँ पे अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले बात स्टार्ट करते हैं RVNL से। RVNL में फ्राइडे के दिन की जो क्लोजिंग थी वो एट पार बोल सकते हो या फिर बहुत ही माइनस ही गिरावट है। एक सौ बाईस रुपये के आसपास की क्लोजिंग थी और शेयर अगर आप देखोगे तो एक सौ चौबीस रुपये अस्सी पैसे तक गया भी था, लेकिन थोड़ी बहुत गिरावट या बीच में देख पा रहे होगे एक अच्छा खासा स्पाइक बना था, लेकिन उसके बाद फिर से वही सेम सिनेरियो और एट पार पर आपको यहाँ पे जो लेवल्स हैं इसके वो देखने को मिले। अब जैसे कि आपको इसकी रिटर्न प्रोफाइल के बारे में ऑलरेडी आइडिया होगा, अगर आप मेरा चैनल पे कॉन्टीन्यूसली वॉच करते हो तो डेफिनेटली आपको पता होगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे पिछले एक साल का सिनेरियो देखें तो यहाँ पे आपका पैसा तीन गुने से भी ज़्यादा हुआ है। यानी कि अगर आप जून में देखोगे दो हज़ार बाईस में तीस रुपये के आसपास शेयर जो है वो ट्रेड करता था, आज के टाइम पे एक सौ बीस रुपये से फिर भी ऊपर है। एक टाइम पर तो एक सौ चवालीस पैंतालीस रुपये पे ही गया था। तो यहाँ पे आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि अगर सही टाइम पे एंट्री किसी भी स्टॉक में ली है जिसके फाइनेंशियल्स वगैरह अच्छे हैं, जिसके ओवरऑल फंडामेंटल्स अच्छे हैं, तो डेफिनेटली वहाँ पर रिटर्न जो है वो बन जाता है। अब फाइनेंशियल्स की बात हुई है तो आप यहाँ पे देख भी पा रहे होगे कि कॉन्टीन्यूसली इतनी बड़ी कंपनी होने के बाद भी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस रहा है in terms of revenue, in terms of profit. आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि पिछले चार साल का ट्रैक रिकॉर्ड जिसमें प्रॉफिट कॉन्टीन्यूसली इंक्रीज हुआ है। ऐसा नहीं कि बहुत एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ गया, एकदम से बहुत ज़्यादा कम हो गया, कंसिस्टेंट यहाँ पे रहा है ये प्लेयर। और अगर आप देखोगे तो रेवेन्यू में भी कुछ सेम हाल है, यानी कि एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल रहा है। अब जैसे कि मैंने स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में बताया था कि मैं आपको एक बारी कंपैरिजन करके दिखाऊंगा कि आखिर इसने बेंचमार्क से या फिर अपने सेक्टर के बेंचमार्क से कैसा परफॉर्मेंस दिया है। तो यहाँ पे तीन आपको जो टेबल में कॉलम देखने को मिल रहे हैं, जिसमें सबसे पहला है RVNL की रिटर्न प्रोफाइल, फिर है आपका S and P B S E India infrastructure जो कि इसका बेंचमार्क है। फिर हम बात करेंगे कि mid cap mid cap sector में कैसा परफॉर्मेंस रहा है। वाई टी डी यानी कि अभी तक दो हज़ार तेईस में अस्सी परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। वहीं अगर आप देखोगे तो इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर में केवल चार परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं और मिड कैप ने केवल बारह परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। यानी कि कोई भी कंपैरिजन ही नहीं बनता है। इतने ज़्यादा तरीके से आउट परफॉर्म किया है कि शेयर ने अगर आप कंपेयर करोगे रिटर्न्स तो बनता ही नहीं है कोई भी कंपैरिजन। वहीं पिछले एक महीने में अगर आप देखो तो यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी गड़बड़ ज़रूर हुई है, लेकिन हाँ यहाँ पे शेयर में जो हुआ है वो हुआ है कंसोलिडेशन या फिर करेक्शन या फिर प्रॉफिट बुकिंग। इस वजह से आपको थोड़े बहुत रिटर्न्स जो है वो ज़रूर कम देखने को मिल रहे हैं। लेकिन फिर अगर आप कोई सा भी टाइम फ्रेम उठा लो, तीन महीना, एक साल, तीन साल, तीनों ही टाइम फ्रेम में शेयर ने बहुत बड़े मार्जिन से, ऐसा नहीं है छोटा मोटा मार्जिन हो, बहुत बड़े मार्जिन से अपने बेंचमार्क को और मिड कैप सेक्टर को बीट किया है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ के चलनी पड़ेगी। कंपनी अगर अच्छी है, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, उसके पास बिजनेस अच्छा है, कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह अच्छे हैं, तो डेफिनेटली शेयर का परफॉर्मेंस भी अच्छा होगा ही होगा। अब बात करें यहाँ पे आईआरएफसी के बारे में, तो आईआरएफसी में मूवमेंट था पॉजिटिव, यानी कि फ्राइडे के दिन एक पॉइंट थ्री जीरो परसेंट के आसपास की क्लोजिंग दी थी अपसाइड में, बत्तीस रुपये पचानवे पैसे पर शेयर जो है क्लोजिंग देते हुए नजर आए। इसमें भी आप देखो कि एक स्पाइक बना था, लेकिन उसके बाद फिर से थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ और उस वजह से ही केवल पॉइंट थ्री जीरो परसेंट का ही मोमेंटम बन पाया। इसके एक साल के रिटर्न्स अगर हम देखें तो छियासठ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स बने हैं, यानी कि सिक्सटी सिक्स परसेंट के रिटर्न्स इक्विटी मार्केट से आप बना रहे हो तो बहुत अच्छे खासे रिटर्न्स माने जाते हैं। यानी आरबीएनएल कंपैरिजन में तो बहुत कम है, लेकिन यहाँ रिस्क भी कम है। आरबीएनएल में फ्लक्चुएशन होती है, इसमें उतनी ज़्यादा नहीं होती है। ठीक है, अगर आप देखोगे उन्नीस रुपये अस्सी पैसे पर ट्रेड कर रहा था ये जून में दो हज़ार बाईस में, और आज के टाइम पे अगर आप देखो तो ये तैंतीस पैंतीस के आसपास की रेंज में मूव कर रहा है, यानी कि अच्छा खासा है। फाइनेंशियल्स इसके बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव हैं, यानी कि यहाँ पे जो ग्रोथ है वो बड़ी परसेंटेज में हुई है। आप पिछले चार साल का ट्रैक रिकॉर्ड देखोगे तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि प्रॉफिट भी डबल फोल्ड जैसे होते हुए नजर आती है, वैसा कुछ हुआ है, और ऐसा ही सिनेरियो रेवेन्यू में भी हुआ है। यानी एक बहुत बड़े बड़े मार्जिन से इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, जिससे पता चलता है कि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव रहा है पिछले कुछ सालों से। अब अगर हम यहाँ पे इसका कंपैरिजन करें रिटर्न्स का, तो ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो है वो थोड़ा सा कम रहता है। तो इसी वजह से अगर आप यहाँ पे देखो तो वाई टी डी केवल एक सवा परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं, जिसमें S A P, S N P B S E finance में तीन परसेंट के रिटर्न्स और मिड कैप में बारह परसेंट के। यहाँ पे ये जो कर रहा है अंडर परफॉर्म, और same scenario goes with one month, one month में भी अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिली है दोनों के कंपैरिजन में। लेकिन तीन महीने और एक साल में इस स्टॉक ने भी एक बहुत बड़े मार्जिन से दोनों ही बेंचमार्क को बीट किया है। चाहे आप इसके खुद के बेंचमार्क यानी S N P B S E finance को देख सकते हो, या फिर आप इसके मिड कैप को भी देखोगे तो दोनों ही पर्टिकुलर बेंचमार्क को एक बड़े मार्जिन से बीट करते हुए नजर आया है।
तो दोनों के कंपैरिजन मैंने आपको दिखाया, जिससे आपको ये पता चल गया कि कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं, फंडामेंटल्स हैं, वो तो इंप्रेसिव हैं ही, साथ के साथ रिटर्न्स प्रोफाइल भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। आप कुछ अपडेट्स पर नज़र डाल लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देखो तो एक न्यूज़ निकल के आई है, modernisation and the safety remains the priority says the stakeholder. यानी कि जो रेल में अगर आप रेलवे में देखोगे तो जिस अकॉर्डिंग इंप्रूवमेंट हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, उसमें अगर आप देखते हो तो मेन चीज़ अब जिसकी प्रायोरिटी है वो है सेफ्टी और मॉडर्नाइजेशन। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो लेकर चलेगी और आने वाले टाइम में इसी चीज़ को मुद्दा बनाकर जो है वो जो इम्प्रूवमेंट है, जो डेवलपमेंट है वो किया जाएगा। फिर अगर आप देखो एक कॉन्ट्रैक्ट की न्यूज़ निकल के आई है, जिसमें टीटागढ़ रेल कंसोर्टियम में करीबन 12,227 करोड़ का ऑर्डर जो है वो रेलवे से मिला है, जिसमें आप पूरी तरीके से पढ़ पा रहे होंगे कि consortium of Ramakrishna Forgings Limited and Titagarh Rail System Limited has bagged an order of amount 12,227 crore. और जिसमें जो ऑर्डर है वो क्या है कि ये जो है वो करीबन 15.40 लाख फोर्ज्ड व्हील्स जो है वो सप्लाई करेंगे under the government's Atmanirbhar Bharat initiative. तो ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आई है जो कि आपको ज़रूर पता होनी चाहिए, जिससे आपको ये भी पता होगा कि आखिर ये जो रेलवे का काम है वो किस प्रोग्रेस से चलते हुए नज़र आ रहा है और कितने बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो इन कंपनीज़ के पास हैं। तो फ्यूचर का अगर आप यहाँ पे ये सोच के चल रहे हो कि अभी अगर यहाँ पे चीज़ें हुई हैं और बाद में इतना मोमेंटम नहीं बनेगा, तो डेफिनेटली ऐसा नहीं है। इसमें भले ही छोटा-मोटा जो है वो कंसोलिडेशन ज़रूर देखने को मिलता रहे, लेकिन हाँ लॉन्ग टर्म में ये दोनों ही प्लेयर बहुत अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं। तो ये है फ़िलहाल अभी तक का IRFC और RVNL का जो भी इंफॉर्मेशन है। बाकी आप मुझे बताइए कमेंट में अगर कोई दूसरे स्टॉक पर आपको वीडियो चाहिए हो तो। बाकी फ़िलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।